सो फ्रेंड्स, आप सभी का Tally E R P nine chapter six में स्वागत है। तो आज इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं कि फाइनेंशियल ईयर क्या होता है। तो इसके अंदर आपको बहुत ही आसान शब्दों में और आसान भाषा में समझाने की कोशिश की गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड, आज का हमारा क्वेश्चन है कि what is financial year. तो जिस प्रकार हिंदू नववर्ष की शुरुआत जो होती है वो चैत्र से लेकर फाल्गुन तक होती है, और इंग्लिश न्यू ईयर की जो स्टार्टिंग या और एंडिंग होती है वो जनवरी से लेकर दिसंबर मानी जाती है। और जैसे उर्दू नववर्ष की जो स्टार्टिंग और एंडिंग है वो मुहर्रम से लेकर जुलहिजा तक मानी जाती है। उसी प्रकार अगर एक जो फाइनेंशियल ईयर होता है उसकी स्टार्टिंग अगर एक अप्रैल 2019 से मानी जाती है और उसकी एंडिंग जो होती है वो 31 मार्च और उसके अगले साल 2020 तक मानी जाएगी। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, फाइनेंशियल ईयर बोला जाता है। देखिए एक एग्जांपल और मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर, जैसे कि लास्ट ईयर ऑफ सेल्स, अगर हम कंपनीज़ के अंदर काम करते हैं Tally E R P nine पे, तो उसके अंदर सेल्स होती है अलग अलग टाइप की। तो लास्ट ईयर ऑफ सेल्स कब माना जाता है इसके अंदर? अगर आप लास्ट ईयर ऑफ सेल्स को ये समझ ये समझ रहे हैं कि एक जनवरी से लेके इकतीस दिसंबर जो है वो हमारा लास्ट ईयर ऑफ सेल होगा, तो ये बिल्कुल जो है वो गलत है। तो इसका सही आंसर है एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक। तो ये हमारा जो है वो सही आंसर है और ये इसको इसी को हम फाइनेंशियल ईयर बोलते हैं।